Hello दोस्तों, Welcome back to Apps दुनिया YouTube channel दोस्तों, आज बताऊंगा जो आपके पास पुराने से पुराने एंडरेट फून है मान के चलो आपका फून दो साल पुराना हो गया या तीन साल पुराना हो गया जो भी Android phone है आपके पास, उस Android phone को बिल्कुल DSLR पे जैसे camera पे फोटो होता है, बिल्कुल ऐसे ही आप भी आपके phone से फोटो बना सकते हैं, वो भी DSLR की तरह ही दिखेगा, और कोई भी देखेगा न तो कहेगा नहीं कि यह DSLR में खिचावे नहीं है, यह mobile से खिचावा फोटो क किसी को भी नहीं लेगा, तो इस वीडियो को दोस्तो शुरूख सिरे के लाज तक जुरूँ देखना, यह पौँचा ट्रीक है, तो आपको फिस तो स्वागत करता हूँ, आपका ही सिटूशनल दोस्तों, आपस के दुनिया में, दोस्तों मैं वो आपका दोस्त, आपको भा सब्सक्राइब नहीं किया, तो जल्दी से आपको सब्सक्राइब करें के इसके साथ जो बेल है, यह ओल वाला बेल पे आपको दबा के रख दिना है, और जो वीडियो देख रहे हो, सिंप्ली नीसे कमेंट वक्स आएगा, तो एड़े कमेंट वक्स में आपको यहाँ पे कम सब्सक्राइब करना है, फिर इस तरह से आता है, जैसे आप मैं पहले दिखाता हूँ मेरे गैलरी पे जाके, मेरे गैलरी पे आया, और आने के बाद यहाँ पे सबसे पहले में दिखाता हूँ, जैसे की पिक्सर्स यहाँ पे दिखाता हूँ, जैसे यह देखो, यह दो तो सबसे पहले आपको मैंने जो बताया याप को इंस्टल करना है ओपन करना है जैसे कि देख सकते हो फिर लॉच और और शूटिंग तो आपको डीस डेय खलब रफक लिक करते नहुगा डोंट हैसस तो आपको गोव पर क्लिक करते फिर यहां पे इसमें click करना होगा इसमें यह देखो tap the icon new guide तो यहां पे I new तो यहां पर यह जो है तो इसमें इस तरह से पकड़कर रखना है और यह देखो यह हो गया normal सा और इसको मैं छोड़ देता हूँ तो आपका photo को DSLR प्लेता है जैसे कि अभी ध्यान से देखो जो normal photo है इसको पकरके रखते हो तो यह देखो यह नॉर्मल फोटो है और इसमें मैंने अपलोट कर लिया अपलोट करने की बात यह देखो बिल्कुल जो पीछे का बैक्रॉण है इसको पूरी तरफ से DSLR कर दिया फिर इस तरफ से और भी है यहां पर देख सकते हो और दोस्तों यहां करना होगा और इसमय सब्सक्राइफ करना होगा और यहां पर यहां और Ultra HD में क्लिक करते हैं, Use It Now पे क्लिक करके आपको Sign In पे क्लिक करते हुगा, Sign In पे क्लिक करोगे तो आपका फोटो बिल्कुल Ultra HD पे से बिल्कुल इसी तरफ से, जैसे कि देख सकते हो, Uploading Now बिल्कुल 15%, 20% इस तरफ से 100% होगा, फिर आपका फोटो बिल्कुल HD में बन जायागा, और जो भी फोटो है बिल्कुल DSLR का लोग देगा, और फिर ये फोटो बन के तेयर हो जायागा, फिर ये Ultra HD पे देखो, ये हो गया Before और ये After, ये देखो इसमें दिखाया है, ये Before ऐसे था, और After, ये Ultra HD पे करने के बाद, ये देखो, कितनी Ultra HD पे हो गया है, फिर ये कर दिने के बाद Simply Compress, और फिर Ultra HD पे क्लिक करना है, और ये देखो, कर दिने के बाद Simply Write कर दिना है, Write कर दिने के बाद, Save to Album हो जाएगा, ठीक है, तो अभी मैं Simply जाता हूँ, मैं एरे गैलरी पे, गैलरी पे जाके दिखाता हूँ, Simply जैसे आभी बेक करता हूँ, और गैलरी का जो normal सा फोटो अब में, all photos पे click करके दिखाता हूँ, ठीक है, ये देखो, जो अभी normal सा फोटो है, ये फोटू है थ्यान से देखो ये नॉर्मल साफ कैमरा पे लिया हुआ फोटू था और जो आभी मैंने इस एप से बनाया इस फोटू को थ्यान से देख लो भाई देख सकते हो जो पीछे का बैगराउंड है ना ये मतलब ऐसे लगता है बिल्कुल DSLR में ये खिचा है और अल इस इतना तक ये उउट कर देखो ये फोटू देखके कोई कहेगा क्या यह कैमरा पे खिचा हुआ है जो की ये फोटू था ये नॉर्मल सा फोटू जीक्र करो प。」 लेकिन यह फोटो को अटाके में दिखाता हूँ अभी जो मैंने क्रॉप किया यह देखो यह फोटो बेक्राउन देखो बिल्कुल DSLR की तरह लाएगा तो यह एक ऐसी एप है जो बिल्कुल यूसफुल और बिल्कुल फ्री तो इस आप अभी मैं आपको लाइक तो लाइक दि उसके सब्सक्राइब बेल है और वाला बेल पर दबाके ज़रूर रख देना तो दोस्तों आज के लिए इतना ही फिर में लेंगे दोस्तों आप सब्सक्राइब लागली वीडियो में तब तक के लिए दोस्तों खुश रहो जेह